Hello everyone student, good morning, today we will learn chapter number 5, हस्ती हस्ती हस्ती, हस्ती means elephant, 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 हस्ती हस्ती, अब हम आगे काव्या की शुरुवात करते हैं, इसमें फर्स्ट वर्ड है, हस्ती हस्ती हस्ती, हस्ती means elephant, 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 yeah, दिविया देवी सुरुष्ती ही, right, दिविया means divine, sorry, unique, देवी means divine, सुरुष्ती ही means creation, right, now, sentence explained in English, elephant, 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 is a unique and divine creation, right, repeat, elephant, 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 is a unique and divine creation, कदली सद्रशी शुंडा, कदली सद्रशी, शुंडा means trunk, कदली सद्रशी, यानि की लाइक बनाना, कदली सद्रशी means like banana, सद्भस्मानाह, सद्भस्मानाह, means like pillars, like pillars, सद्भस्मानाह, यानि की यहाँ कहना चाते है, कि जो हाथी है, उसकी जो सुंड होती है, वो कदली सद्रशी, यानि की जो केले का पेड होता है, उसकी तरह, उसकी सुंड है, और जो उसका पेर है, वो किश के समान है, तो की यानि की स्थम्भ के समान, इसलिए, यहाँ कदली सद्रशी जो सब्द है, उसका अर्थ है, like banana, और स्थम्भ समान हा, means like pillars, pillars means thumb, right, पादाहा, means legs, right, तो नो ट्रांसलेट इन सेंटेंस, धह एलिफान ट्रॉंक इस लाइक ऑ बनाना, legs are like pillars, right, उसके बाद है, शुर्पाकारो करन, उसके जो साथी है, उसके करना कैसे है, शुर्पाकार, right, शुर्पाकार means like a trow, धवलो दिर्गो दन्तु, दिर्गह means, यानि कि जो लंबा होता है, बड़ा होता है, उसको दिर्गह केते है, right, और धवलो, right, धवलो means white, right, और दन्त means teeth, right, तो नाउं, सेंटेंस इन एक्स्प्लें इंग्लिस, ट्रॉंक is like a banana, legs are like pillars, ears are, ears are, trunk, shaped and two trucks, two trucks are white and long, उदरम भंडाकारम, यानि कि जो हाथी का जो पेठ है, पेठ कुर्शन स्कृत में उदर बूला जाता है, तो उदर है भंडाकारम, भंडाकारम means like a pot, यानि कि पोट यानि कि जो घड़ा होता है, उसको पोट बुलते है, तो उदरम यानि स्टमक, उन्नत ब्रुह सरिरम, उन्न ब्रुहत, यानि हाई, हाई and हाग, सरिरम, sorry, पुच्छम means tail, अल्प, तुच्छम पुच्छम, अल्प यानि कि, छोटा, पुच्छम यानि कि, जो हाथी का जो पुच्छे, वो छोटी है, अल्पम तुच्छम, small and insufficient, अहो, अहो, विचित्रम, यानि कि, वाव, ओ, विचित्रम means beautiful or unique, तो translate noun, स्टमोक इस पोट शेपेड, बोडी इस हाई and हग, टेल इस small and insufficient, ओ, वाव, हाव यूनिक, अहो, उसका जो पेठे, वो एक खड़े के समान है, बहुत बड़ा सरीर है, अल्प तुच्छम पूच्छम, यानि कि, जो पूच है, वो छोटी है, वाव, कितना विचित्र, यानि कि, ओहो, वाव, हाव यूनिक, पर्वत सद्रशे गात्रे, पर्वत सद्रशे गात्रे मेंस, माउंटेन लाइक बोड़ी, राइट, माउंटेन, शोरी, माउंटेन लाइक बोड़ी, सवसरप शन्नी भनेत्रे, यानि कि, टू आइस, लाइक, माउंटेन, सीट्स, राइट, नेत्रम मीन्स वन आई, नेत्रम मीन्स वन आई, कथम, कथम अती बलवान, यानि कि, अती बलवान सब्द जो है, अती बलवान जो शब्द है, नाव मेंस, अंकुष् смотреть ऐखस्ट्रम मीन्स थेश, अंकुष् समात्रद मीश ओनली वीथे शारप ओंटेंड स्टीक, Ăंkus āंkus sharp pointed stick used control and elephant वीतह means scrid is afraid translate in english sentence to mustered seed like ice in its mountain like वोग बोडी हो एवोग्ण, होग्द दूआ इस एक्स्रूंग। तर्णफ यह हैं टूपन प्रोट इओ जॉवन फ्यूट रिपक, रिप लोग्वा घंट थाव।ंट। ऑ्लीपन इन्टफ लोग्वा हैं लोग वगात ट्रशंट। अव्राव लोग्वापन फॉवापन लो The elephant's trunk is like a banana, legs are like pillars, ears are wing-winged, trog-shaped and two-task are wide and long. Stomach is pot-shaped, body is high and hog, tail is small and infiniate, oh wow, how unique! To mustard seed-like ice in its mountain-like hug body, how scared this extremely strong elephant is only with a sharp point and stick. Thanks for watching this video now, okay, goodbye.